देखो जैसे मान लो हमें एक सर्कल दिया जाए और उस सर्कल पर एक पॉइंट दिया जाए, ठीक। तो क्या हुआ देखो, अब हम इस टेंजेंट का इक्वेशन निकाल सकते हैं, है ना। जैसे मान लो हमें ये सर्कल दिया गया, कोई भी सर्कल दिया गया ऐसे करके, तो हम इस टेंजेंट का इक्वेशन निकाल सकते हैं क्या, x x one plus y y one minus a square बराबर जीरो। अब देखो क्या होगा, वो सारे सर्कल्स जो इस पॉइंट से पास होंगे, मतलब इस पॉइंट पर टच करेंगे, उनका भी जनरल इक्वेशन क्या होगा। देखो मान लो ये सर्कल है और मान लो ये लाइन है, तो क्या होगा, circle plus lambda time line बराबर जीरो, है ना। तो देखो यहां पर भी अब जितने भी सर्कल हैं सबकी रेडिकल एक्सिस ये होगी, कॉमन टेंजेंट। जब दो सर्कल टच करते हैं तो रेडिकल एक्सिस कॉमन टेंजेंट होती है, तो इसीलिए अब देखो सबकी रेडिकल एक्सिस कॉमन है, इसीलिए हम इसको भी कोएक्सियल सिस्टम ऑफ सर्कल्स कहेंगे। मतलब एक सर्कल दिया गया, उस पर पॉइंट दिया गया, वो सारे सर्कल्स जो इसको इसी पॉइंट पर टच करते हैं उनका जनरल इक्वेशन ये होगा, circle plus lambda time line. Line क्या है, लाइन का मतलब टेंजेंट का इक्वेशन। तो सर्कल दिया है, उससे टेंजेंट लिख लेंगे, एक सर्कल हो गया, एक टेंजेंट हो गई, ठीक। देखो इसी में हम ऐसे भी देखो कह सकते हैं, जैसे मान लो हमें यहां पर एक लाइन दे दी जाए, लाइन गिवन हो और लाइन पर एक पॉइंट गिवन हो। अब वो सारे सर्कल्स जो इस लाइन को इस पॉइंट पर टच करेंगे, वो सारे सर्कल्स जो इस लाइन को इस पॉइंट पर टच करेंगे, देखो क्या होगा उनका इक्वेशन। देखो क्या करें हम, जैसे लाइन तो दिया गया है, अब हमें एक सर्कल भी चाहिए, हम क्या करें, इसको सेंटर मान के जीरो रेडियस का सर्कल लिख लें। देखो क्या होगा, x माइनस एक्स वन का square y minus y one का स्क्वायर बराबर जीरो, है ना। इस पॉइंट को सेंटर मान के जीरो रेडियस का सर्कल ये होगा, जिसे पॉइंट सर्कल कहते हैं ना। अगर सर्कल की रेडियस जीरो कर दी जाए तो ऐसे सर्कल को पॉइंट सर्कल कहते हैं, ध्यान दो। तो हमने क्या किया, लाइन दी गई थी और एक सर्कल अपने मन से लिख लिया, ये एस हो गया। फिर देखो इनका जनरल इक्वेशन क्या होगा, s plus lambda time line बराबर जीरो। एस का मतलब ये सर्कल जिसका सेंटर जीरो है, जिसका सेंटर ये वाला पॉइंट है और रेडियस जीरो है, और लाइन का मतलब ये लाइन जो दी गई है ना। तो मतलब लाइन दी जाए और पॉइंट दिया जाए, उसको उस पॉइंट पर टच करने वाले का इक्वेशन, यहां सर्कल दिया था, पॉइंट दिया था, उसको उस पॉइंट पर टच करने वाले सर्कल का इक्वेशन। देखो ध्यान दो, है ना। ये भी कोएक्सियल सिस्टम ऑफ सर्कल ही है। देखो पांचवा, मान लो हमें दो फिक्स पॉइंट दे दिए जाएं, एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू। अब इन दोनों पॉइंट से भी इनफाइनाइट सर्कल पास होंगे, इन दोनों पॉइंट से भी इनफाइनाइट सर्कल पास होंगे। अब देखो उनका इक्वेशन कैसे लिखेंगे, देखो फिर वही है, एक चाहिए लाइन, देखो लाइन क्या होगी, दो पॉइंट से पास होने वाली line, y minus Y one बराबर y two minus Y one upon x two minus x one x minus x one. देखो ये लाइन हो गई, है ना, एक लाइन हो गई। अब एक सर्कल चाहिए, तो एक काम करें, इन दोनों को, है ना, इन दोनों पॉइंट्स को डायमीटर मानकर एक सर्कल निकाल लें, है ना। अगर हमें दो पॉइंट दिए जाएं, उनको डायमीटर मान के एक सर्कल निकालें, तो देखो उस सर्कल का इक्वेशन ये होता है, x minus x one x minus x two plus y minus y one into y minus y two बराबर जीरो। ध्यान देना, है ना, है ना। जैसे दो पॉइंट दे दिए जाएं जिनको डायमीटर के एंड्स कह सकते हैं, तो डायमीटर के एंड्स अगर दे दिए जाएं तो सर्कल का इक्वेशन ये हो सकता है। इसको चाहे तो याद कर लो, बस ये निकालना आसान होगा। देखो कैसे, ये दोनों पॉइंट दिए हैं, इनका मिड पॉइंट निकालोगे तो सेंटर आ जाएगा, सेंटर आ जाएगा, और डिस्टेंस निकाल के हाफ करोगे तो रेडियस आ जाएगा, और सेंटर रेडियस मालूम है सर्कल का इक्वेशन लिख सकते हैं, और डायरेक्ट ऐसे भी याद कर सकते हैं। अगर हमें डायमीटर के एंड पॉइंट्स दे दिए जाएं x one y one x two y two, तो सर्कल का इक्वेशन ऐसे हम याद कर सकते हैं। ये सर्कल का इक्वेशन होता है x minus x one x minus x two plus y minus y one y minus y two बराबर जीरो। ये शायद हमने पहले कभी नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, आज पहली बार पढ़ रहे हैं, लेकिन आसान है। डायमीटर के एंड्स पॉइंट मालूम है, इन दोनों का मिड पॉइंट निकालोगे सेंटर बन जाएगा, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकाल के आधा करोगे रेडियस बन जाएगा, तो सेंटर रेडियस मालूम है, सर्कल का इक्वेशन आ जाएगा, और वैसे ऐसे भी कर सकते हैं। तो देखो ये बन गया एक सर्कल, लाइन दो पॉइंट से पास होने वाली लाइन, और एक सर्कल, वो सर्कल लिया जिसके डायमीटर के एंड्स ये दोनों हैं। तो फिर देखो इन सब का इक्वेशन क्या होगा, circle plus lambda time line बराबर जीरो, है ना। तो इन सभी को हम कोएक्सियल सिस्टम ऑफ सर्कल्स कहते हैं, क्योंकि देखो सभी के रेडिकल एक्सिस सेम है। तो क्या होता है, हर जगह एक सर्कल और एक लाइन है, हर जगह, चाहे पहला केस हो, सेकंड केस में भी दो सर्कल थे, हमने सर्कल लाइन बना लिया था, तीसरे में भी देखो, है ना, एक सर्कल एक लाइन, यहाँ भी देखो एक सर्कल एक लाइन, यहाँ भी एक सर्कल एक लाइन। तो मतलब अगर सर्कल और लाइन ना दिए जाएं तो सर्कल लाइन बनाने पड़ते हैं। देखो जैसे इसमें सर्कल दिया था, लाइन नहीं दी थी, लाइन हमने टेंजेंट ले ली।
इसमें लाइन दी थी, सर्कल नहीं दिया था, सर्कल हमने जीरो रेडियस का सर्कल मान लिया। इसमें दो पॉइंट दिए थे, ना लाइन दिया था ना सर्कल दिया था, तो हमने एक सर्कल निकाला और एक लाइन निकाल ली। और सर्कल लाइन मालूम है तो हम जनरल इक्वेशन ऑफ सर्कल लिख सकते हैं, है ना। मतलब वो सारे कोएक्सियल सिस्टम ऑफ सर्कल्स का इक्वेशन हम यहाँ पर लिख सकते हैं, है ना। अब देखो इससे हमें कई बार क्वेश्चन को करने में बड़ी हेल्प मिलती है। तो कैसे हेल्प मिलती है आपको बताते हैं, देखो जरा ध्यान से बताते हैं। देखो।